जटका लगा आधित्य ठाकरे को कोरोना हो गया है सुनके जटका लगा लगना भी चाहिए आखिर स्थिती कुछ ऐसी है महराष्ट की जो राजनीती है पूरी हिल चुकी है आज महराष्ट को जिस तरह से हम देख रहे हैं जहां पर शिव सेना एनसीपी और कॉंग्रेस ही नही कि परंबीर सिंग जी का ट्रांसफर किया जाता है क्योंकि सचनवाजे के केस में परंबीर सिंग जी इनके अच्छे मित्र हैं इनके लिए भाईया बहुत से इन्होंने मदद कर रखी थी अब क्या हुआ कि इनका ट्रांसफर हो गया परंबीर सिंग जी का भाईया साथ दिय शिव सेना ने ये कहते हैं भहिया ये सब रूटीन प्रोसेस हो और वो कह देती है अनील देशमुक जी भहिया ये व्यक्ती इसलिए गया है क्योंकि इसने अच्छे से जूटी नहीं की तो यहाँ पे दिक्कत हो जाती है अब ये लैटर लिख देते हैं किसको चीफ मिनिस्टर को महराश के चीफ मिनिस्टर उद्धव ठागरे को उद्धव ठागरे को उसमें बहुत संगीन आरूप लगाते हैं कि अनील देशमुक सचिन वाजे को अपने पास बुलाते हैं और क्या रन करते हैं एक्स्टॉर्शन मनी का एक बिजनिस पब्स बार्स ये सब जो रेस्ट प्रॉटी करते हैं ये टोटल चला जाता है सौ करोड के आसपास और ऐसे आप सोचो ए कितने एसाई होंगे अगर सिर्फ सचिन वाजे 100 करोड की फिरॉटी वसूली करके दे रहा है एक एसाई तो भईया यहाँ पे इतने एसाई मिलाके ये कितनी फिरॉटियां वसूलिया क करते होंगे आप यहीं पर समझ सकते हो अगर दस भी हम लगा ले अगर दस एस आई भी अगर यह कर रहे हैं तो हजार क्रोड का तो इनका आप यहीं पर समझ जाओ कितनी फिरोती और इसमें कितना जाता होगा चीफ मिनिस्टर की जयव में ये समझो इस चीज को आपके ग्रिह मंत्री ये कर रहे हैं फिरॗती यहां वसूली और इसमें कितना चला जाता होगा उद्धव ठाकरे की जयव में क्योंकि परंबीर सिंग जो लेटर लिखते हैं उसमें किन किन का नाम लेते हैं सब के नाम सुनना उद्धव ठाकरे अनील देशमुख शरत पवार ये तीन प्रमुख नाम यहाँ पे क्लियरली आ जाते हैं कि ये लोग अब आप समझ सकते हो किस तरी से कितना अपनी जेब में खा रहे होंगे यो फिरोती का जो धंदा चल रहा है महराष्ट में एक तरफ टी आरपी केस को लेके ये प्रेस कॉन्फरेंस कर रहा था परमबीर आज ये ये दिखा रहा है मैं इसको जानता था मैं आपकी नजर में लाया लेकिन इस व्यक्ति से प्रेस कॉन्फरेंस नहीं हुई आप इनकी देख रहे हो नियत धूरतता ये है इमानदार हम उस दिन से कह रहे है भरष्टता ही भरी पड़ी है यहाँ पे ये आज एक्स्पोज हो चुके है सारे राजनीती जब उद्धव ठाकरे के लिए बात हो रही थी जिसका भहिया ये लेटर लिखके नाम आया है गिरफतार करो अब देखो जो भी है न दोशी यहीं पे बात आती है ये सब आपस में कैसे एक दूसरे के उपर कीचड वो उच्छाल रहे है अनील देशमुक कह रहे है कि भहिया ये जो व्यक्ति है ये विचारया खुद गलत चीजों में लिपत है इस वज़े से तो इसको भहिया ट्रांसफर की है आप इसकी बातों पर भरुसा करोगे उसने कह दिया परंबीर जूट बोल रहा है परंबीर सिंग यहाँ पर कह रहा है अनील देशमुक यहाँ यह गलत धंदे चला रहे है अब सोचो इसको पता है इसमें समझना परंबीर सिंग भी कोई दूद का दूला नहीं है ये तो है इगंदा सो शांत के किस से पता ही लग गया कि कितना भहिया भरष्ट है लेकिन आप इस चीज को समझो यहाँ पे जो अपने आपकी छवी सुधारने की ब्रेन वाश करने की कोशिश कर रहा है यह कहते वे कि अरे तब मेरे पास सचिन वाजे आया तो मैं आपको बता दूँ यही पे कितना बड़ा खेल है सचिन वाजे जिसको भहिया जो खुद भहिया बदनाम है यह कितने वो हैं कि वो जाता है उससे भहिया फिरोती की मांग होती है यहाँ पे आके वो सबसे पहले इसको बताता है यह कुछ नहीं करता यहाँ पे बस यह दिखाने की यह तो लेटर में दिखाने की कोशिश कर रहे है मैं इमानदार हूँ असल में यह भी वो हैं धूरत की हम कितना खा जाएंगे इस बीच में जब इतना बड़ा रैकेट हमारे हाथ लगया हम कितना खा जाएंगे यह सब के सब जेल में सडने चाहिए यह पूरे भाईया राजनेता से लेके पुलिस वाले जो भष्ट है सब को जेल में आजीवन कारवास दे देना चाहिए और कुछ को तो जो फासी चड़ जाने चाहिए और कितने केसेस निकल जाएंगे लेकिन इस बीच में हमारे भाईया छोटे से नन्ने से बच्चे को कोरोना हो जाता है यह भाईया गंभीर है कि आदित्य ठाकरे इस बीच में एकदम से ऐसे निकल के आते और बोलते मुझे कोरोना हो गया अब यह विशे कहां जाता है इसको समझना यह कोरोना कहां से हुआ यह जो सचिन वाजे को गिरफतार किया ना मनसु खिरेन की मृत्यू में जिसमें बात हो रही है कि वो ब्लैक मर्सडीज जो सचिन वाजे की थी वो यहाँ पे एहम किरदार निभाती है वो ब्लैक मर्सडीज में मनसु खिरेन को ले जाया गया जो एना यह को लग रहा है और उसके अंदर पहले उनको पीटा गया ड्रग्स दिया गया जी हाँ पीटी आई की जो रिपोर्ट आई है मनसु खिरेन को मारने से पहले गिराने से पहले ड्रग्स दिया गया था अब ये जरूर ये खुलासा बहुत हुआ है आज ये क्रैक होती है न्यूस कि मनसु खिरेन की मृत्यू से पहले उनको ड्रग्स दिया गया अब ड्रग्स का नाम आती ना इन कुछ लोगों का नाम आने लग जाता है इम्तियास खत्री राहुल और इस वज़े से मैं बंद कमरे में बंद रहूँगा अब इससे ज्यादा तो मैं और क्या बोलू तो यहां पे आदित्य ठाकरे का जो जूट है पैत्रा है अपने आपको बचाने का और साजिश रन करने का कि इनको भहिया गिरफतार नहीं कर लिया जाए ये जांच कि उसमें ही क्या साजिश चल रही है क्या यहां पर यह करने की अपने आपको बचाने की कोशिश कर रहे है यह देखना रहेगा जो आने वाले दिनुन में हमें देखने को मिलेगा ब эту hoard अ और मैं तो यह कहूंगा कर दो जो मेरा यूजर ने में आपको नीचे साइट में देख रहा होगा जै हिंद